जब 6 अक्टूबर 2016 को शायद यूपी में Congress अध्यक्ष ने एक बयान दिया था कि आप खून की दलाली करते हो, उस वक्त सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी। सर्जिकल स्ट्राइक के वक्त उसको आप खून की दलाली का टैग लगाने का प्रयास करते हो, Air Strike के वक्त उस पर शंका उत्पन्न करते हो, किसको खुश करना चाहते हैं आप? वोट बैंक की राजनीति को इतने आगे ले जाने का प्रयास मत करिए, पूरा देश आपको देख रहा है। जेएनयू में जब भारत विरोधी नारे लगते हैं, आप इसको अभिव्यक्ति की आजादी कहते हैं और इनके समर्थन में वहां जाकर खड़े होते हैं। ये भी एक वोट बैंक की राजनीति का तुष्टिकरण का एक घिनौना उदाहरण है। इसके बाद में कल हमेशा की तरह Congress ने इस बयान से किनारा कर लिया। मैं एक सलाह देना चाहता हूं Congress पार्टी को, आपके किनारे को देश की जनता ठीक तरह से समझती है, इसीलिए आपको किनारे कर दिया है। कोई भी बयान देना, तुष्टिकरण की पॉलिटिक्स करना आपकी रणनीति का हिस्सा है। कभी बीके हरिप्रसाद को व्यक्तिगत बयान बता देते हैं, कभी दिग्विजय सिंह के बयान को व्यक्तिगत बयान बता देते हैं, कभी पी चिदम्बरम के बयान को व्यक्तिगत बयान बता देते हैं, कभी कपिल सिब्बल के बयान को व्यक्तिगत बयान बता देते हैं, कभी नवजोत सिंह सिद्धू के बयान को व्यक्तिगत बयान, बयान बता देते हैं, मणिशंकर अय्यर को एक्सपेल कर कर वापिस ले लेते हो, संदीप दीक्षित जब सेना के सेनाध्यक्ष गुंडे जैसे हैं कहते हैं, उनको व्यक्तिगत बयान बता देते हो, मगर इन लोगों को कुछ नहीं होता। वो Congress अध्यक्ष के इर्द गिर्द घूमते हैं। एक Congress अध्यक्ष श्री rahul Gandhi की रणनीति का हिस्सा है वोट बैंक की ओछी राजनीति, तुष्टिकरण की राजनीति, इर्द गिर्द से लोगों से कराते रहो, बयान से किनारा करते रहो, देश हित के ऊपर वोट प्राप्त करने की राजनीति करते रहो। मैं, मैं मानता हूं कि देश की जनता इसको अब समझ चुकी है और Congress अध्यक्ष ने स्वयं इस बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए, देश के जवानों की माफी मांगनी चाहिए, देश के सुरक्षा बल और सेना की माफी मांगनी चाहिए और देश की जनता की भी माफी मांगनी चाहिए। देश जब आम चुनाव की ओर बहुत तेजी से बढ़ रहा है और देश के सभी मतदाता और जो मतदाता बनने वाले हैं ऐसे किशोर और युवाओं में भी आज राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा बड़ा अहम बना हुआ है। उसी वक्त Congress पार्टी के विदेश विभाग के कोऑर्डिनेटर और उनके चुनाव घोषणा पत्र कमेटी के सदस्य श्री सैम पित्रोदा जी का जो कल बयान आया, वो काफी चिंताओं को जन्म देने वाला है। उन्होंने प्रमुख रूप से बयान में चार बातें बताई हैं। एक, ये जो पुलवामा पर निंदनीय हमला हुआ और हमारे 40 सुरक्षा बल के जवान शहीद हो गए, उसको एक रूटीन घटना बताया है। दूसरा, कुछ लोगों की हरकतों से पूरे देश को दोषी नहीं मानने चाहिए, मानना चाहिए, इस प्रकार का भी बयान दिया। तीसरा, 26/11 के रेफरेंस में कहा कि आतंकी हमलों का जवाब Air Strike या सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हो सकता, बातचीत हो सकता है। और मैं आज Congress पार्टी को कुछ सवाल पूछना चाहता हूं। Congress पार्टी के अध्यक्ष श्री ने इस बात को देश की जनता के सामने स्पष्ट करना चाहिए कि आप इस प्रकार के जघन्य हमले को, जो देश की जनता को झिंझोड़ कर रख देते हैं, उसको आप सामान्य घटना मानते हैं, रूटीन घटना मानते हैं। दो, कुछ लोगों की हरकतों से, सात आठ लोगों की हरकतों से किसी देश को दोषी नहीं मानने चाहिए। क्या Congress पार्टी मानती है कि जो आतंकवादी घटनाएँ देश में होती है, इसका पाकिस्तान सरकार, पाकिस्तान की सेना से कोई रिश्ता है या नहीं है, इसकी स्पष्टता करनी चाहिए। अगर रिश्ता है तो फिर दोषी कौन है, इसका जवाब Congress पार्टी ने देना चाहिए। और तीसरा, आतंकवादी हमले का जवाब सर्जिकल स्ट्राइक और Air Strike से नहीं देना चाहिए, बातचीत से इसका समाधान ढूंढना चाहिए। क्या ये Congress पार्टी की आतंकवाद को डील करने की नीति अधिकृत है क्या? Congress पार्टी के अध्यक्ष ने तीनों मामलों पर देश की जनता को जवाब देना चाहिए। जब देश पर इस प्रकार के आतंकी हमले होते हैं, देश के सुरक्षा बल और सेना के जवान हताहत होते हैं, देश के नागरिक हताहत होते हैं, और Congress पार्टी और उनके इतने प्रमुख पदाधिकारी बातचीत का रास्ता सुझाते हैं, इससे Congress पार्टी सहमत है क्या? आपने यूपीए के शासन में 26/11 से लेके कई बम धमाके, सीरियल बम ब्लास्ट देश भर में हुए और आपकी पॉलिसी के तहत आपने बातचीत का रास्ता अख्तियार किया, क्या परिणाम निकला? इसका भी जवाब Congress पार्टी के अध्यक्ष ने देश की जनता को देना चाहिए। उन्होंने स्वयं स्पष्टता करनी चाहिए। Congress पार्टी हर बार चुनाव नजदीक आती है तो तुष्टिकरण की राजनीति करती है, एपिसमेंट की पॉलिटिक्स करती है, वोट बैंक की पॉलिटिक्स करती है। इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं है, ये उनकी परंपरा है। कई सालों से, तीन दशकों से Congress ने एपिसमेंट का बीज इस देश के अंदर बोया है। हमें इसमें कोई आपत्ति नहीं है, देश की जनता इसको जानती है। परंतु वोट बैंक की राजनीति क्या देश हित से ऊपर हो सकती है? वोट बैंक की राजनीति शहीदों के खून के ऊपर हो सकती है? वोट बैंक की राजनीति क्या शहीद परिवारों के दुख के ऊपर हो सकती है? इसका भी जवाब Congress पार्टी के अध्यक्ष ने देना चाहिए। Congress पार्टी के इस बयान से देश के जवानों की शहीदगी का अपमान हुआ है, देश की सुरक्षा पर एक सवालिया निशान खड़ा किया है और जो देश को हताहत करने में लगे हैं उनका मनोबल बढ़ा है। ये तीनों बातों का जवाब Congress पार्टी ने देना चाहिए। सात मार्च को स्वयं Congress अध्यक्ष ने कहा कि Congress Air Strike पर जो सवाल उठे हैं उसके जवाब मिलने चाहिए। किसके सवालों का जवाब चाहते हैं आप? कौन सवाल उठा रहा है? एयरफोर्स पर सवाल उठाने का काम कौन कर रहा है? आप अपरोक्ष रूप से किसका समर्थन करते हैं? भारतीय एयरफोर्स, भारत की एयरफोर्स पर संदेह करना ये किसी भी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए मैं मानता हूं उचित नहीं है। इसका भी जवाब उन्होंने देना चाहिए। जब 6 अक्टूबर उन्नीस, दो हज़ार सोलह को शायद यूपी में Congress अध्यक्ष ने एक बयान दिया था कि आप खून की दलाली करते हो। उस वक्त सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी। सर्जिकल स्ट्राइक के वक्त उसको आप खून की दलाली का टैग लगाने का प्रयास करते हो। Air Strike के वक्त उस पर शंका उत्पन्न करते हो। किसको खुश करना चाहते हैं आप? वोट बैंक की राजनीति को इतने आगे ले जाने का प्रयास मत करिए, पूरा देश आपको देख रहा है। जेएनयू में जब भारत विरोधी नारे लगते हैं, आप इसको अभिव्यक्ति की आजादी कहते हैं और इनके समर्थन में वहां जाकर खड़े होते हैं। ये भी एक वोट बैंक की राजनीति का तुष्टिकरण का एक घिनौना उदाहरण है। इसके बाद में कल हमेशा की तरह Congress ने इस बयान से किनारा कर लिया। मैं एक सलाह देना चाहता हूं Congress पार्टी, आपके किनारे को देश की जनता ठीक तरह से समझती है, इसीलिए आपको किनारे कर दिया है। कोई भी बयान देना, तुष्टिकरण की पॉलिटिक्स करना आपकी रणनीति का हिस्सा है। कभी बीके हरिप्रसाद को व्यक्तिगत बयान बता देते हैं, कभी दिग्विजय सिंह के बयान को व्यक्तिगत बयान बता देते हैं, कभी पी चिदम्बरम के बयान को व्यक्तिगत बयान बता देते हैं, कभी कपिल सिब्बल के बयान को व्यक्तिगत बयान बता देते हैं, कभी नवजोत सिंह सिद्धू के बयान को व्यक्तिगत बयान, बयान बता देते हैं, मणिशंकर अय्यर को एक्सपेल कर कर वापिस ले लेते हो। संदीप दीक्षित जब सेना के सेनाध्यक्ष गुंडे जैसे हैं कहते हैं, उनको व्यक्तिगत बयान बता देते हो, मगर इन लोगों को कुछ नहीं होता। वो Congress अध्यक्ष के इर्द गिर्द घूमते हैं। एक Congress अध्यक्ष श्री rahul Gandhi की रणनीति का हिस्सा है वोट बैंक की ओछी राजनीति, तुष्टिकरण की राजनीति, इर्द गिर्द से लोगों से कराते रहो, बयान से किनारा करते रहो, देश हित के ऊपर वोट प्राप्त करने की राजनीति करते रहो। मैं।